तो Lenz Law क्या बताता है हमको? Lenz Law हमको ये बताएगा कि किसी भी कॉइल या कंडक्टर में इंड्यूस होने वाला करंट कौन सी डायरेक्शन में होता है। एक एग्जांपल से समझते हैं इसको। एक केस में हम मैग्नेट का नॉर्थ पोल इसके पास में लेके आ रहे हैं और दूसरे केस में मैग्नेट का नॉर्थ पोल जो इसकी तरफ है उसको दूर लेके जा रहे हैं। दोनों कंडीशन में कौन सी डायरेक्शन में करंट इंड्यूस होगा। अब Lenz Law क्या बोलता है कि किसी भी कॉइल या किसी भी कंडक्टर में इंड्यूस होने वाला जो करंट है या इंड्यूस होने वाला जो ईएमएफ है वो हमेशा उस रीजन का अपोजिशन करेगा जिसकी वजह से वो प्रोड्यूस हो रहा है। तो यहाँ पे अगर मैं इस मैग्नेट को पास लेके आऊंगा तो क्या चीज यहाँ पे चेंज होगी? इस कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फील्ड कंटिन्यूअसली चेंज होगा, ये मैग्नेटिक फील्ड कंटिन्यूअसली बढ़ेगा। इस कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फील्ड अगर कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रहा है तो इसका मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा होगा, और अगर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है तो मतलब करंट इंड्यूस होता है। लेकिन अगर मैं आपको पूछूं कि बताओ कि इस कॉइल में करंट या ईएमएफ के इंड्यूस होने का रीजन क्या है, तो रीजन है मैग्नेटिक फील्ड का इंक्रीज होना। और मैग्नेटिक फील्ड क्यों इंक्रीज हुआ? क्योंकि मैग्नेट पास आई। मतलब यहाँ पे मैग्नेट का पास आना ही वो रीजन है जिसकी वजह से कॉइल या कंडक्टर के अंदर ईएमएफ या करंट इंड्यूस हो रहा है। अब इस रीजन का अपोजिशन कैसे करेगा ये लूप? ये जो कॉइल है इसमें करंट की डायरेक्शन इस टाइप से होगी, इंड्यूस करंट की डायरेक्शन, कि वो इसके पास आने का, मैग्नेट के पास आने का अपोजिशन करेगी। अब इसका अपोजिशन कैसे होगा? तो मैग्नेट के पास आने का अपोजिशन कैसे होता है? उसको भाई दूर करके। अगर ये पास जा रही है तो इसका अपोजिशन करना है, तो लूप को इस टाइप से करंट फ्लो करना है अपने अंदर कि वो इसके पास आने का अपोजिशन करे, मतलब इसको रिपेल करे। और रिपेल कब कर सकती है ये जो कॉइल है, ये कब रिपेल कर सकती है इस मैग्नेट के नॉर्थ पोल को? जब इधर वाला फेस किसकी तरह बिहेव करे, एक नॉर्थ पोल की तरह। किसकी तरह बिहेव करे? एक नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करना चाहिए। और आपको पता है कि नॉर्थ पोल कब बनता है? जब करंट की डायरेक्शन क्या होती है लूप में, एंटी क्लॉकवाइज। इसका मतलब इसमें करंट कौन सी डायरेक्शन में इंड्यूस हो जाएगा? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। ठीक है, अब मान लो मैं इस मैग्नेट को दूर खींच रहा हूं ऐसे, अगर मैं इस मैग्नेट को दूर लेके जाऊंगा तो क्या होगा, ये जो नॉर्थ पोल है ये दूर होता जाएगा और इस कॉइल से पास होने वाला जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कंटिन्यूअसली डिक्रीज होगा। अगेन यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज आ रहा होगा और करंट इंड्यूस होगा। लेकिन इस बार मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने का रीजन क्या है? मैग्नेट का दूर जाना। तो मैग्नेट के दूर जाने का अपोजिशन कैसे होगा? कोई चीज दूर जा रही है उसका अपोजिशन कैसे करोगे? उसको वापस खींच के। तो यहाँ पे ये जो लूप है ये इस टाइप से करंट इंड्यूस करेगा कि ये नॉर्थ पोल के दूर जाने का अपोजिशन करेगा, मतलब उसको अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा, खींचने की कोशिश करेगा वापस। तो खींच कब सकता है ये? जब इधर वाला फेस क्या बन जाए, साउथ पोल बन जाए। और साउथ पोल कब बनता है? जब करंट की डायरेक्शन क्लॉकवाइज हो। बात समझ में आई क्या? भाई इंड्यूस करंट की डायरेक्शन हमेशा इस तरीके से होगी कि वो उस रीजन का अपोजिशन करे जिसकी वजह से वो प्रोड्यूस हो रहा है। इसी को हम बोलते हैं Lenz Law. ये वायर है, इसमें फ्लो होने वाले करंट को मान लो हम इंक्रीज कर रहे हैं, तो इसके दोनों साइड में हमने दो लूप रख दिए सेम प्लेन में, ये फर्स्ट लूप है, ये सेकंड लूप है। आपको बताना है कि इन लूप्स में जो करंट इंड्यूस होगा उसकी डायरेक्शन क्या होगी, इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन क्या होगी, मतलब क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, ऐसा बताना है।